तैयार हो जाइए, क्योंकि जल्दी आ रही है हुंडई की फेस लिफ्ट कार। दोस्तों, हुंडई मोटर्स अपनी sub compact SUV Hyundai Venue का फेस लिफ्ट 2022 वर्जन लॉन्च करने जा रही है। नई वेन्यू फेसलिफ्ट वर्जन में ढेर सारे बदलाव किए गए हैं। वहीं इसका लुक भी हर एंगल से एकदम कमाल का होने वाला है। आपकी जानकारी के लिए बता दें, नई 2022 Hyundai Venue Facelit के लिए अनौपचारिक बुकिंग पहले से ही चुनिंदा डीलरशिप पर हो चुकी है। ये सब कॉम्पैक्ट SUV कुछ कॉस्मेटिक बदलाव और फीचर अपग्रेड के साथ आएगी, जबकि इंजन गियरबॉक्स बरकरार रहेगा। आइए जल्दी से आपको इस कार के अन्य फीचर्स के बारे में बता देते हैं। बस आगे बढ़ने से पहले आप इस वीडियो को लाइक कर दें और हमारे YouTube channel Real Auto News को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाना ना भूलें, ताकि जल्द से जल्द आपको हमारी वीडियो की जानकारी मिल जाए। नए वेन्यू फेसलिफ्ट को वहीं 83 पीएस का पावर जनरेट करने वाला 1.2 लीटर नेचुरली एस्पिरेटेड पेट्रोल 120 PS power वाला 1 लीटर टर्बो पेट्रोल और 100 पीएस पावर वाला 1.5 लीटर डीजल इंजन के साथ पेश किए जाने की संभावना है। ट्रांसमिशन ऑप्शन में भी बदलाव नहीं होंगे, यानी ये कार पहले की तरह five speed manual, six speed manual, six speed IMT और seven speed DCT automatic gear box इसमें मिल सकते हैं। डिजाइन में जो ज्यादातर अपडेट किए गए हैं वो कार के फ्रंट और रियर में मिलेंगे, जो Hyundai की SUV से ही प्रेरित हैं। Hyundai Venue 2022 में ब्रांड की नई सेंसुअस स्पोर्टीनेस डिजाइन लैंग्वेज का इस्तेमाल किया जाएगा। फ्रंट लुक की बात करें तो मॉडल में एक बड़ा और नया पैरामीट्रिक ग्रिल और नया बम्पर होगा। मौजूदा मॉडल की तरह फेसलिफ्ट वर्जन में स्प्लिट हेडलैम्प, एलईडी डीआरएल और फॉग लैंप असेंबली मिलेगा। न्यू वेन्यू में नए डिजाइन के alloy wheel, updated tail lamps और ट्वीक्ड रियर बम्पर भी मिलेगा। Hyundai Venue N line में फ्रंट बम्पर के निचले हिस्से पर लाल रंग, अलग तरह से डिजाइन किए गए एलॉय व्हील, फ्रंट फेंडर पर एन लाइन बैजिंग और डुअल टिप एग्जॉस्ट होगा। Roof rails, tweaked rear bumper और फ्रंट ब्रेक कैलिपर्स इसे रेगुलर मॉडल से और अलग दिखाएंगे। नई 2022 Hyundai Venue Facelit भी एंड्रॉयड ऑटो और एप्पल कार प्ले कनेक्टिविटी के साथ बड़े टच स्क्रीन इंफोटेनमेंट सिस्टम की सुविधा लेकर आएगी। इसमें ventilated front seat, 360 degree camera, Bose audio system और फ्रंट पार्किंग सेंसर जैसे फीचर्स भी मिल सकते हैं। इस सब कॉम्पैक्ट SUV में 6 airbag, tyre pressure monitoring system, rear parking camera, air purifier, connected car technology और इलेक्ट्रिक सनरूफ जैसे सेफ्टी फीचर्स मिलने की उम्मीद है। दोस्तों, कहा यह जा रहा है कि इस कार को 16 जून को लॉन्च किया जा सकता है। इसकी कीमत 4 से 8 लाख के बीच रहने की उम्मीद है। इस कार की मजेदार और सटीक जानकारी यहीं तक थी। आपको जानकारी कैसी लगी हमें कमेंट में लिखकर जरूर बताइएगा। धन्यवाद।